सत श्री अकाल, नमस्ते आप सभी भाइयों को। भाई कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अपने घरों पर बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कोड 95 की थ्योरी के बारे में, जो कि एक बहुत लंबी वीडियो थी और मैं समझ सकता हूँ कि थोड़ी बोरिंग आपके लिए रही होगी, लेकिन उसमें जो बातें मैंने बताई हैं बहुत ही जो है गहराई वाली बात है। क्योंकि आज मैं बताने जा रहा हूँ कि जो जब हम सबमिशन करते हैं एम्बेसी के अंदर तो क्या क्या डॉक्यूमेंट लगाने हैं और किस सीरियल वाइज से लगाने हैं। ठीक है दोस्तों, आज उसके ऊपर हम बात करने वाले हैं। बहुत लोगों ने कमेंट किया था, गुरजीत भाई सबमिशन के टाइम पे आपने कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगाए हैं, वो मैं आज आपको बताऊंगा अभी, और आपको इधर स्क्रीन पे या इधर जिधर दोनों में से आपको शो भी होते रहेंगे क्या क्या मैंने डॉक्यूमेंट लगाए थे और किस सीरियल वाइज से लगाने चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों देर ना करते शुरू करते हैं वीडियो।
ਆਓ ਦਿਲ ਦਾ ਨੀ ਮਾੜਾ।
तो दोस्तों सबसे पहले जो डॉक्यूमेंट मैंने लगाया था, सबसे पहला जो सबसे ऊपर रहता है फाइल के, ठीक है दोस्तों, सबसे पहले तो हमको एक फ़ाइल लेनी होती है ट्रांसपेरेंट बीस रुपये की जो ऐसे वाली आती है, उसके अंदर सारे डॉक्यूमेंट रखने हैं। सबसे ऊपर हमने एक लगाया था कुरियर और एसएमएस सर्विस का एक रिक्वेस्ट फॉर्म होता है। अगर आप तो खुद अप्लाई कर रहे हो तो आपका उसमें एड्रेस और फ़ोन नंबर होगा। अगर आप किसी एजेंट के थ्रू कर रहे हैं तो एजेंट का उसमें पूरा एड्रेस होता है, आप देख भी सकते हो, आपको शायद स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। ठीक है, को वीज़ा लगने के बाद जो हमारा पासपोर्ट है वो कहाँ किस एड्रेस पर चाहिए। ठीक है दोस्तों, और हमें एसएमएस से टाइम टाइम पर हमारे मोबाइल नंबर पर एसएमएस से हमको पता लगता रहे कि वीएसएफ से हमारी जो फाइल है वो एम्बेसी पहुंच गई है और एम्बेसी से जो है वापस आ गई है, हम आपको कुरियर कर चुके हैं, ये आपका कुरियर नंबर है। इस तरीके की इन्फॉर्मेशन उस पर आती है, जैसे कि मुझको आई थी। ठीक है दोस्तों, दूसरा जो हमारा पेपर होना चाहिए वो होना चाहिए हमारी अपॉइंटमेंट का। जैसे हम अपॉइंटमेंट लेते हैं वीएफएस की, आ, कुछ दो, दो हज़ार के बाईस सौ रुपये उसकी फ़ीस ऑनलाइन जमा करके वीएफएस की अपॉइंटमेंट लेते हैं। तो अब अपॉइंटमेंट हमारी ईमेल पर एक ईमेल आती है, ठीक है, उसका हमें प्रिंट आउट निकालना होता है, तो वो प्रिंट आउट आपने रखना है। ठीक है, दूसरा वो है। तीसरा, जब हमने वीएफएस की पेमेंट की है ऑनलाइन बाईस सौ के करीब, तो उसकी रिसिप्ट भी हमको रखनी है तीसरे नंबर पर। ठीक है दोस्तों, समझ गए आप, तीसरे नंबर पर उसकी रिसिप्ट रखनी है। चौथा, आपका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म निकला होगा, मान लीजिए अगर कोई Lithuania के लिए करता है तो Lithuania का निकल के आता है, तो आपकी कंपनी आपको प्रोवाइड करिए, अगर एजेंट के थ्रू कर रहे हो तो एजेंट आपको प्रोवाइड करेगा। चार पांच पेज होते हैं, ठीक है, उसके, और उसमें आपने एप्लीकेशन फॉर्म होता है, उसमें अपडेट करना पड़ता है, इतनी तारीख को मैं सबमिशन कर रहा हूँ, मेरा पासपोर्ट नंबर ये है, ये थोड़ा बहुत उसमें करना होता है। वो उसमें ना आपने फ़ोटो लगानी है, उसमें फ़ोटो लगाने की एक जगह होती है, आपने फ़ोटो नहीं लगानी है, आपने दो या तीन फ़ोटो अपनी फ़ाइल के अंदर ऐसी रख के रखनी है, कहीं पे कोई फ़ोटो पेस्ट नहीं करनी है आपने, ठीक है ना।
आगे चलते हैं। आप पाँचवें नंबर पे आपने अपना कवर लेटर बनाना है एक अच्छा सा, कि मैं अगर आप गल्फ़ एक्सपीरियंस है आपका या इंडिया का भी एक्सपीरियंस है, आपने लिखना है कि मैंने इतनी तारीख से इतनी तारीख तक यहाँ पे ऐसे काम किया, मेरी ये ड्यूटी होती थी, मैं ऐसा हूँ, फलाना ढिकाना, जो कवर लेटर एक बनता है वो एक पेज का भी हो सकता है, दो पेज का भी हो सकता है, ठीक है। आपने एक अच्छा सा कवर लेटर बनाना है। उसके बाद जो छठे नंबर पर आपने रखना है वो रखना है कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट। चार पाँच पेज का कंपनी का जो कॉन्ट्रैक्ट आपके पास आया होगा ऑनलाइन या बाई कुरियर, जिस तरीके से भी आया होगा, उसमें एक तरफ तो कंपनी की स्टैंप और सिग्नेचर होते हैं, दूसरी तरफ जो है हमको अपने सिग्नेचर करने हैं अपने हाथ से, ठीक है ना, सब पेपर के ऊपर। और वो चार पांच पेपर होते हैं वो फिर आपने रखना है, ठीक है दोस्तों। सातवें नंबर पर जो आपने क्या रखना है, कंपनी एक गारंटी पेपर देती है कि इसको हम as a heavy truck driver बुला रहे हैं और ये आके हमारे पास रहेगा, हम इसकी गारंटी लेते हैं। इस तरीके से एक पेपर होता है कंपनी के लेटर हेड पर, वो आपने रखना है, ठीक है ना। ये सब आपके पास आपका एजेंट या आपकी कंपनी पीडीएफ भेजेगी, आपने इसके कलर प्रिंट आउट निकालना है। और मैं आपको सलाह दूंगा जितने भी डॉक्यूमेंट हैं कलर प्रिंट आउट तो आप निकालें, इनकी एक एक फ़ोटोकॉपी भी करके एक अलग फाइल बनाएं, ठीक है ना, वो अपने पास रखें, वो बाद में काम आएगी, ठीक है। तो आपने कंपनी का गारंटी पेपर सातवें नंबर पर रखना है। उस आठवें नंबर पर आपने क्या रखना है, आपने जो टिकट कराई है, हमको एक डमी टिकट करवानी पड़ती है, ठीक है ना। मान लीजिए अब मेरा सबमिशन ग्यारह तारीख का है, मान के चलो इस महीने की ग्यारह तारीख का है, तो मुझे अगले महीने की दस ग्यारह बारह तारीख की टिकट बुक करानी है, डमी टिकट, ठीक है ना। वो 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 मुझको साथ में लगानी है, उसका प्रिंट आउट कलर निकालना है आपने। डमी टिकट के बाद जो है नौवें नंबर पर एक ट्रैवल इंश्योरेंस कराना पड़ता है। ये डमी टिकट और इंश्योरेंस आपका एक ही जगह से हो जाएगा, टिकट करने वाले की कोई भी एजेंसी होती है। ये लगभग दस से बारह हज़ार रुपये का आपका इंश्योरेंस होगा एक साल का ट्रैवल इंश्योरेंस, ठीक है। और ये डमी टिकट और ये इंश्योरेंस, इंश्योरेंस तो आपका ओरिजिनल होगा लेकिन सिर्फ टिकट आपकी डमी होगी। तो फिर आपने एयर टिकट लगानी है अपनी, टिकट के बाद आपने अपना एक इंश्योरेंस लगाना है, ठीक है ना। वो चार से छः पन्ने का होगा आपका इंश्योरेंस, ठीक है ना। तो वो ट्रैवल के लिए होता है एक साल के लिए। उसके बाद आपने जो भी आपका हैवी लाइसेंस है जिसके बेस पे आप वीज़ा लगवा रहे हो या तो ठीक है, वो आपने उसकी कलर फोटोकॉपी लगानी है। उसके बाद उस लाइसेंस को जब आप सारथी या कोई भी आपके जो प्रदेश है उसकी जो भी वेबसाइट है उसके ऊपर ऑनलाइन जहाँ पे वो शो हो रहा है आपका, उसका भी प्रिंट आउट कलर निकलवाना है, वो लगाना है पीछे, ठीक है। ऑनलाइन लाइसेंस कॉपी वो लगा दिया आपने ग्यारहवें नंबर पर। बारहवें नंबर पर आपने अपना एक्सपीरियंस लेटर लगाना है। मान लीजिए अगर आप गल्फ़ में काम कर रहे हो तो गल्फ़ का लगाना है, अगर आपका इंडिया का एक्सपीरियंस है तो इंडिया का लगाना है, जो भी आपका पिछला प्रीवियस एक्सपीरियंस होगा जिसमें होगा कि ये इस ट्रांसपोर्ट का लेटर हेड है और इसके ऊपर आपका नाम वगैरह लिखा है और उस पर लिखा है कि ये बंदा हमारे पास इतने से इतने साल तक काम किया है, ठीक है ना। उसके बाद आपने लगानी है हेलो वेरिफिकेशन का मेल। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हेलो वेरिफिकेशन एक प्राइवेट ऐसी संस्था है जो कुछ एम्बेसी के लिए काम करती है, इन्वेस्टिगेशन टाइप का। जैसे कि कोई भी एक्सपीरियंस लेटर होता है तो वो वहाँ पे जाके वेरीफाई करते हैं कि ये बंदे ने जो एक्सपीरियंस लेटर लगाया है ये ओरिजिनल है या कैसा है क्या है। अब मैं बात करूँ, अगर मान लो मैं इंडिया का एक्सपीरियंस लगाता हूँ तो हेली वेरीफाई वाले वहाँ पे फ़ोन करके ही पूछ सकते हैं, ईमेल भी कर सकते हैं और फिजिकली वहाँ पर आकर भी पूछ सकते हैं कि भैया इस बंदे ने ये एक्सपीरियंस लेटर लगाया है, क्या ये सही है। उसको बोलते हैं हेलो वेरिफिकेशन। उस वो भी हमको करवानी पड़ती है, उसकी फ़ीस भी हमको जमा करनी पड़ती है, लगभग दस से बारह हज़ार के बीच में उसकी फ़ीस होती है, ठीक है। उसके बाद वो वेरिफिकेशन करते हैं, जब वो वेरिफिकेशन ओके हो जाती है तो हमको एक ईमेल भेजते हैं कि हमने आपकी फर्दर जो भी इंफॉर्मेशन है वेरिफिकेशन की वो हमने एम्बेसी में सेंड कर दी है, आप अपना फर्दर प्रोसेस स्टार्ट करो, ठीक है ना। तो उस ईमेल को हमें प्रिंट आउट निकालना है, जो उसमें लेटर दिया होता है ये कि हमने आपको फॉरवर्ड कर दी है आपकी इन्फॉर्मेशन, उसको बोलते हैं हेलो वेरिफिकेशन, वो आपने लगाना है। उसके बाद चौदह नंबर पे उसकी जो रिसिप्ट आपने ऑनलाइन पैसे जमा किए हैं उसकी रिसिप्ट जो भी दस बारह हज़ार की है वो लगानी है। पंद्रह नंबर पे आपने लगाना है रिज्यूम। जी हाँ, आपने एक अच्छा सा रिज्यूम बनाओ, जितना भी आपका पिछला एक्सपीरियंस है उसमें डाल दो, मैं यहाँ ट्रक चलाता था, ये था फलाना ढिकाना, अच्छा सा रिज्यूम बनाओ, सिंपल बनाना है, बिल्कुल कोई हार्ड नहीं बनाना है, ठीक है ना। रिज्यूम आपने डालना है। उसके बाद आपने अपने कलर आधार की फ़ोटोकॉपी डालनी है, कलर फ़ोटो लगानी है आधार की, क्योंकि इंडिया में हमारा मेन वही है, पासपोर्ट है या फिर आधार कार्ड है, तो आपने आधार कार्ड लगाना है। उसके बाद आपने अपने बैंक की तीन महीने की स्टेटमेंट लगानी है, उसमें ट्रांजेक्शन होनी चाहिए कि हाँ इस बंदे को सैलरी वगैरह मिलती है, उस हिसाब से आप अपनी मेंटेन करके रखें, ठीक है ना। उसमें अगर अट्ठारह हज़ार है, बीस हज़ार है, पचास हज़ार है, मैटर नहीं करता, लेकिन ट्रांजेक्शन उसमें होनी चाहिए कि हाँ ये बंदा जॉब करता है तो इसके पास पैसे आ रहे हैं, निकाल भी रहा है, ठीक है। अट्ठारह नंबर पर हमको लगाना है इनकम टैक्स रिटर्न एक साल की। अगर आपके पास दो साल की है तो बहुत बढ़िया, नहीं तो एक साल की भी काम करती है। एक साल की आपने इनकम टैक्स रिटर्न डालनी है, ठीक है। और लास्ट में जो मैंने लगाया था वो मैंने लगाया था अपना वीज़ा। मान लो आप पहले सऊदी अरब में काम करते थे, उसके बाद तीन साल से इंडिया में काम कर रहे हो, ठीक है। एक्सपीरियंस आपने इंडिया का सब कुछ इंडिया का लगाया है, लेकिन आप पहले कौन कौन सी कंट्री जा चुके हैं उसके लिए एक हमारा सपोर्ट हो जाता है कि मैं सऊदी अरब में एज अ ड्राइवर वीजे पर गया था। तो जब आप अपना वीज़ा लगा देते हो साथ में तो उस पर लगता है कि यार ये बंदा पहले भी आउट ऑफ कंट्री गया है और truck driver में ही गया है, तो वो हमारा एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है, तो वो भी आपने लास्ट में लगाना है। तो मोटे मोटे ये उन्नीस कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट थे जो मैंने ऐसे सीरियल वाइज लगाए थे। बीएसएफ में अपॉइंटमेंट के दौरान मैं बीएसएफ में गया, उधर जाके उन्होंने मेरे डॉक्यूमेंट चेक करे और कुछ उसने मेरे को पासपोर्ट दिया और बोला कि जहाँ जहाँ पर भी स्टैंप लगी है, जैसे हम एक देश से दूसरे देश जाते हैं, इमिग्रेशन होती है तो उसमें एंट्री, एग्ज़िट और डिपार्चर अराइवल की वो लगती है ना मोहर, तो उसने बोला जहाँ जहाँ पर भी मोहर है उसकी आप फ़ोटो कॉपी करवाओ, तो अंदर ही फ़ोटो कॉपी हो जाती है। तो मैंने फ़ोटो कॉपी करवा के दे दी थी उनको। उसके बाद जो है आ, मेरी फ़ीस जमा हुई एम्बेसी में लगभग आठ हज़ार के करीब, छप्पन सौ रुपये कुछ फ़ीस थी लातविया एम्बेसी की, और बाईस सौ रुपये उन्होंने फिर कुछ चार्ज अपने डाले हुए थे बी एफ एस वालों ने, ठीक है। उसके बाद मेरा बायोमेट्रिक में क्या उन्होंने फ़ोटो मेरी खुद खींची, जो मैं फ़ोटो लेकर गया था तीन, वो मैं वापस लेके आया हूँ। उन्होंने खुद से फ़ोटो खींची है, बायोमेट्रिक मेरा कुछ नहीं हुआ। फ़ोटो उन्होंने मेरे एनवेलप के अंदर डाली, मेरा एनवेलप मेरे को वापस कर दिया, अपने उनका अपना एनवेलप होता है उसमें डाली है और बोला कि वहाँ पर आप फ़ाइल जमा कराओ और चले जाओ। मैंने फ़ाइल जमा कराई, मैं अपने घर चला गया। लगभग तीन चार दिन बाद मेरे पास मैसेज आता है कि आपका जो है फ़ाइल जो है बीएसएफ से हमने एम्बेसी में भेज दी है, और दो दिन के बाद फिर आता है कि आपकी फ़ाइल हमें रिसीव हुई है और हमने इस कुरियर से उसको कुरियर कर दिया है। कुरियर कुरियर वो स्पीड पोस्ट वगैरह ही करते हैं, तो उसका नंबर मेरे को मेंशन था। और दूसरे दिन ही जो है मेरे को मेरा पासपोर्ट मिल गया था, जिस जो एड्रेस वहाँ पे डाला हुआ था। तो इस तरीके का कुछ प्रोसेस होता है जो आपको बताने की कोशिश की है कि क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन लगते हैं। एक तो आपको ये पता लग गया और किस सीरियल वाइज से लगाने हैं ये भी आपको पता लग गया। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो यार लाइक ज़रूर कर दिया करो, ताकि मैं और नई वीडियो बनाने के लिए मेरे पास थोड़ा सा मोटिवेशन आ जाता है। और यार आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, इन्फॉर्मेशन ले लेते हो और चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हो, तो चैनल को भी भाई सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को शेयर कर दो उन लोगों के साथ, अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ जो लोग यूरोप के लिए प्लानिंग कर रहे हैं। तो दोस्तों ऐसी अच्छी इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं एक अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ अगले वीडियो में। Till then bye bye.